सबसेडी गाहें के उपर तो गॉर्मेंट दे रही है बाकि उनके उपर खर्चा देखिए उनका चारे का बहुत महंगा हो गया आज के दस रुपिय की लोगा चारा है और जो चार्ट है वो भी बहुत महंगी हो गई है सबसेडी तो एक तरफ से देखे तो कुल मिला के ठीक है गॉर्मेंट के प्लान बाकि जमीदारे को देखते हो इनने दवाईयों पर खाद पर इन पर सबसेडी देनी चाहिए ताकि किसान ओबर सके जब तक किसान की तरफ खाद दवाई का सबसेडी नहीं देंगे तो किसान के आहला तो दिन पर्टी दन बेतर होती जा रही है उनन प्रक्र्ती खेती बिना खाद पाणी के वह पैधावार बैठत कि अगरत जनता इत्ने बढ़ चुकी है बिना खाद के पैधावार उतने नहीं ले पाता किसान प्राक्रत खेती इतनी लाग दैएक नहीं है आज की जादा होना चाहिए जद जिमिदार ना प्रोफिट होएगी क्यों कहीं साल तो देश्ची का देश्ची खाद गेड़ने की वज़े से तो वो खाद और स्ट गटाती है क्यों यूरियार शैनी खाद सबसे ज़्यादा गेड़ रहे हैं आनी कारक भी है फिर इसकी फ़सल जिमि में लेन में तो यदि रेट बदाते हैं तो और चैने खेती करता है जिमिदार वो उसको भैदा है वैसे नक्षान प्रकार्टिक जो खेती है ना यह है तो अच्छी लेकिन खाद पानी बिना जो फसल है ना वो इतनी उपजाव हो जाते कि उससे मतलब किसान अपना कर्ज प्रकार्टिक खेती की है लेकिन उसमें टाइम लगता है काफी और इतना वो पैदावार निकलती नहीं इस वज़े से प्रकार्टिक खेती को बड़ा आवा नहीं दे सकते हम क्योंकि पैदावार कम होती है